लौकी ना खाने वाले भी रोज़ किलो किलो लौकी खरीदेंगे, लौकी की ये सब्ज़ी खाकर। तो हेलो फ्रेंड्स, Dhairya's kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ धैर्या। तो लौकी के ज़बरदस्त टेस्टी और नई रेसिपी बनाने के लिए हमने सबसे पहले कढ़ाई के अंदर दो ग्लास जितना पानी डाल दिया है। अब इसमें एक उबाला है, तब तक हम राह देखेंगे। अब जब तक पानी में उबाल आता है तब तक एक थाली के अंदर हमने एक कप जितना बेसन ले लिया है और जिसके अंदर हमने एक टीस्पून जितना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है। साथ ही हमने वन फोर टी स्पून जितना हींग डाला है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, हाफ टी स्पून जितना हल्दी पाउडर डालेंगे और दो टीस्पून जितना धनिया ज़ीरा पाउडर डालेंगे। अब इसके अंदर हम हाफ टी स्पून जितना अजवाइन को इस तरीके से हाथों की मदद से क्रश करके डालना है। इससे ना फ्लेवर बहुत ही इन्हेंस होके आता है। साथ ही में हम एक चम्मच जितना इसमें मोयन के रूप में तेल डालेंगे और दो चुटकी जितना हम खाने वाला सोडा डालेंगे। सोडा को एक्टिवेट करने के लिए आधे नींबू का रस डाला है और एक टीस्पून जितना हमने शुगर डाला है। अब सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। बेसन में आटा लगाते वक्त पानी बहुत ही कम ज़रूरत में लगता है, तो इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा डाल के हमें इसका आटा गूंथना है। अब बेसन हाथों में चिपकता है तो इस तरीके से स्पैचुला से आप निकाल सकते हैं। तेल वाला हाथ करके इसको अच्छी तरीके से मसल लेना है। रोटी का जो आटा लगाते हैं उससे थोड़ा सख्त हमें आटा लगाना है। फिर चॉपिंग बोर्ड के ऊपर थोड़ा सा हम तेल लगा लेंगे और छोटी सी एक लोई बना लेंगे और हाथों की मदद से इस तरीके का हमें इसमें गट्टे जैसा हम बनाते हैं वैसा हमें शेप देना है और चाकू की मदद से इस तरीके से हम कट कर लेंगे। तो इसी तरीके से सब हमने गट्टे बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब दूसरी तरफ पानी में उबाल आ चुका है तो पानी के नाप का हम थोड़ा सा नमक डालेंगे और एक चम्मच जितना तेल डालेंगे ताकि जो गट्टे हैं ना वो एक दूसरे में चिपके नहीं। अब सारे गट्टे हम डाल देंगे। यहाँ पे एक दूसरे के ऊपर चिपक जाएंगे ना तो भी गट्टे उबलने के बाद इस तरीके से अलग हो जाएंगे। अब जब तक हमारा जो गट्टा है वो पक नहीं जाता तब तक हम इसे पकाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ी देर बाद एकदम गट्टे कितने फूल गए हैं, जो साइज़ पहले थी उससे डबल हो चुके हैं। अब जब तक इतना पानी रहता है या फिर इस तरीके से आपको चेक करना है, जब तक गट्टे पक नहीं जाते तब तक इसे पका लेना है। तो यहाँ पर हमारे गट्टे पककर एकदम तैयार हो चुके हैं। तो गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे रख देंगे साइड में। अब यहाँ पे कुकर के अंदर मैंने चार टेबल स्पून जितना तेल गरम कर लिया है, जिसके अंदर हमने हाफ टी स्पून जितना मेथी दाना डाला है, एक टीस्पून जितना राई और एक टीस्पून जितना ज़ीरा डाला है, वन फोर टी स्पून जितना हींग डाल के तड़के को अच्छी तरीके से चटका लिया है। थोड़े से कड़ी पत्ता डालेंगे और साथ ही में इसमें हम नमक डालेंगे। इस तरीके से तड़के में नमक डालने से जो सब्ज़ी है वो हमारी तरी वाली बनके तैयार होती है। अब यहाँ पे हमने हाफ टी स्पून जितना हल्दी पाउडर डाला है और कलर के लिए एक टीस्पून जितना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तीखेपन के लिए दो तीखी वाली हरी मिर्च को इस तरीके से स्प्लिट करके डाला है और साथ ही में हमने यहाँ पे तीन रफली चॉप किए हुए टमाटर डाले हैं। तो लाल और पके हुए तीन नंग जितने मैंने यहाँ पे टमाटर का यूज़ किया है। साथ में दो कम तीखी वाली हरी मिर्च डालेंगे और अच्छी तरीके से मिला लेंगे।
मिला लेने के बाद इसमें दो टीस्पून जितना हमने धनिया ज़ीरा पाउडर डाला है, एक टेबल स्पून जितना हम चीनी डालेंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, पर पूरे टेस्ट को बैलेंस करने के लिए हमने यहाँ पे डाला है। टमाटर पक जाए तब तक हमने इसको पका लिया है और अब इसमें एक किलो जितनी लौकी जो हमने रफली टुकड़ों में कट की हुई थी, थोड़े से मोटे टुकड़े रखे हैं, वो डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अब एक मिनट के लिए हमने इसको पका लिया है। तो एक मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि लौकी में से पानी छूटने लगा है। तो जब तक लौकी में से पानी ना छूटे तब तक इसमें इसको आपको पकाना है और फिर उसके बाद लौकी डूबे उतना ही हमें इसमें पानी डालना है। तो यहाँ पर मैंने गर्म पानी का यूज़ किया है। अब लीड कवर करके इसकी एक विसल मैंने लगा ली है। कुकर खुलने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एकदम हमारी तरी वाली सब्ज़ी तैयार हुई है। देख सकते हैं ऊपर सारा तेल आ चुका है। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लौकी को चेक कर देंगे। तो अभी हमारी जो लौकी है वो सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट ही कुक हुई है क्योंकि हमने इसमें एक ही विसल लगाई है। अब इसमें थोड़े से रफली चॉप की हुई धनिया पत्ती डालेंगे और जो हमने घट्टे को पका के रखा था वो घट्टे सारे इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं घट्टे में जो ग्रेवी है वो एकदम गाढ़ी हो चुकी है। जब इसको हम लौकी में डालते हैं तो एक रस हो जाती है और सब्ज़ी खाने में बहुत ही बढ़िया लगती है। अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे और लीड कवर करके इसकी हाई फ्लेम पे एक विसल मार लेंगे। एक विसल हो जाने के बाद इसकी जो एक्स्ट्रा हवा है वो हमने निकाल दी है और गैस को फिर से ऑन कर लिया है। तो हवा निकालते वक्त आपको गैस को बंद कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल भी पानी हमारा अलग नहीं हुआ है। अब ये सब्ज़ी जैसे ठंडी होगी तब ये और गाढ़ी हो जाएगी और लौकी को भी हमने चेक कर लिया है। लास्ट में इसमें एक नींबू का रस डालेंगे और एक टेबलस्पून जितने तेल को गर्म कर लिया था, जिसमें एक टीस्पून जितनी तीखी वाली मिर्च पाउडर डाली है और इस तड़के को ऐसे ऊपर से डाल देंगे। तो lauki ki sabji ये थोड़ी सी मीठी रहती है तो तीखी मिर्च डालेंगे तो वो अच्छा टेस्ट करती है। और अगर आप कम तीखा खाना पसंद करते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। तो इस सब्ज़ी को आप नॉर्मली फुल्का रोटी के साथ, पराठे के साथ और लास्ट में आप इसे चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आज की ये रेसिपी आपको किसी भी कारण से पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं जल्दी मिलूंगी एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।